सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कैसे लोग बहुत ही अच्छे होंगे। गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. सो आज की इस वीडियो के अंदर हम एक नई टेक्निक सीखने जा रहे हैं जिसके साथ में हम जो है किसी भी इमेज के अंदर से किसी भी टाइप की टोन को रिमूव कर सकते हैं। अब जैसे हमारे पास में ये इमेज है तो इसके अंदर एक टोन बहुत ज़्यादा है जो कि बहुत ज़्यादा अनोइंग है, दैट इज़ ग्रीन टोन, ठीक है। और ऐसी ही हमारे पास में एक और इमेज है जिसके अंदर हमारे पास में इस टाइप की एक मजेंटा या पिंक टोन है, राइट। अब इन दोनों को रिमूव कैसे किया जाए, एक बहुत सिंपल सी एडजस्टमेंट लेयर जो कि अपन ने देख चुके हैं, दैट इज कॉल्ड कर्व्स, उसके साथ में अपन इसको रिमूव कर सकते हैं। कैसे, चलिए देखते हैं। ठीक है, पहले अपन इसको रिमूव करने की ट्राई करते हैं, देन उसके बाद में अपन सेकंड वाली इमेज को रिमूव करने की ट्राई करेंगे, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर आपको जाना है एडजस्टमेंट लेयर के अंदर, यहाँ पर जाकर के कर देना है कर्व्स, ठीक है। जैसे आप कर्व्स पे जाएंगे, अब यहाँ पर आपको दो कलर सेलेक्ट करने हैं और तीसरे कलर में आपके पास में रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है जी। कौन से कलर सेलेक्ट करने हैं, ठीक है। पहले यहाँ पर अगर आप देखें तो हमारे पास में तीन यहाँ पे आई ड्रॉपलेट्स हैं, ठीक है। पहला आता है हमारे पास में ब्लैक, राइट, जो सबसे डार्क पार्ट है आपको वो सेलेक्ट करना है। जैसे अभी इस पूरी इमेज में हमारा सबसे ज़्यादा डार्क पार्ट हमारा इस आई का हो सकता है, राइट। ज़रूरी नहीं है आई का हो, यहाँ पर हो सकता है अपन ये सेलेक्ट करें, कुछ भी अपन सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जो डार्क है, जो आपको लग रहा है कि इस इमेज में सबसे ज़्यादा डार्केस्ट पॉइंट ये हो सकता है, ठीक है, सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। अब बिफोर आफ्टर देखिए, सिर्फ एक कलर सेलेक्ट किया, बिफोर एंड आफ्टर, ठीक है, काफ़ी अच्छे, काफ़ी हद तक अच्छा हो गया है। फिर सेकंड आता है वाइट वाले पे, ठीक है, पहले ब्लैक सेलेक्ट करना है, देन वाइट पे। अब वाइट हमारा यही है, इसके अंदर पूरे में सेलेक्ट किया, ठीक है जी। अब देखें अगर हमारे पास में काफ़ी अच्छा इफेक्ट आ गया, ये बिफोर था, ये आफ्टर है, ठीक है। अब एक लास्ट आता है हमारे पास में ग्रे वन, और ग्रे के साथ में आप ऐसा कलर सेलेक्ट करना है यानी कि मिड टोन। अब ऐसा नहीं है कि प्रॉपर ग्रे, आपकी पूरी इमेज कलरफुल है तो कोई ग्रे नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है। ग्रे मीन्स ऐसा पार्ट जहां पर जो है आपकी ब्राइटनेस हो सकता है कि 50% तक का हो। अब जैसे हमारे पास में अगर हम देखें, हमारे पास में यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर 50% के आसपास की कोई चीज़ हो सकती है, ठीक है। मैंने क्लिक किया and you will get the results. Before after देखें, ये था बिफोर जिसके अंदर पूरा ग्रीन टोन था, और ये है आफ्टर जिसके अंदर हमारे पास में ग्रीन टोन अच्छे से रिमूव हो चुकी है, हमारे जो न्यूट्रल कलर्स हैं वो आ चुके हैं, ठीक है जी। अच्छा, अब क्या इसका एक आसान तरीका है क्या? दी आंसर इज यस, इसका एक आसान तरीका भी है। कैसे? चलो एक और एडजस्टमेंट लेयर बना लेता हूँ मैं, ठीक है। वहाँ पर जाना है आपको सीधा कर्व्स के अंदर ही, सेम कर्व्स के अंदर ही है वो सारा काम, ठीक है। इस बार आपको एक कलर सेलेक्ट नहीं करने, इस बार आप Photoshop को बोलोगे, क्योंकि Photoshop क्या करता है वो अपने आप देख लेगा कि कौन सा ग्रे है, कौन सा ब्लैक है और कौन सा वाइट है, ठीक है। कहाँ पर जाना है, यहाँ पर जब आप जाएंगे तो आपके पास में ये विंडो ओपन होगी। अगर विंडो ओपन नहीं होती है तो आप जाओगे विंडो में, जाओगे प्रॉपर्टीज़ के अंदर। जैसे प्रॉपर्टीज़ में जाओगे यहाँ पे आपके पास में विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर ये थ्री लाइन के ऊपर जाना है और फिर आपको जाना है सीधा ऑटो ऑप्शंस। जैसे ही आप ऑटो ऑप्शंस पे जाएंगे, यहाँ पर आपके पास में मल्टीपल ऑप्शंस हैं। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है find dark and light colours. जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे आपके पास में ऑलरेडी रिजल्ट मिल जाएगा और आपको बस यहाँ पे कर देना snap neutral colours etcetera, right. तो इसमें एक्चुअली ऐसा है, एक्स्ट्रा अगर आप ऐसा करते हो extra snap neutral mid tones, तो इसमें क्या करता है, ये आपकी जो न्यूट्रल मिड टोन्स होती हैं, लाइक अगर हमारे स्क्रीन का टेक्सचर हो गया या किसी भी अलग कलर का जो टेक्सचर होता है वो न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है। Then click okay. अब अगर हम देखें तो ये यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा इफेक्ट मिल गया, ये बिफोर था और ये आफ्टर है, दैट्स वर्किंग फाइन। लेकिन अभी भी अगर आपको लग रहा है ना, दोनों ही रिजल्ट्स में आपको लग रहा है कि ठीक है यार इसमें ब्लू ज़्यादा हो रहा है और इसमें मेरे को ग्रीन थोड़ा सा और कम करना है, दोनों में रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रहे, तो क्या करें, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको करना है एक और कर्व्स एडजस्टमेंट लेयर, और इस बार आपको यहाँ पर कौन सी जो टोन आप हटाना चाह रहे हो इसका आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। यहाँ से ग्रीन टोन हटाना है तो यहाँ आरजीबी के अंदर आपको ग्रीन मिल जाएगा, ठीक है। ग्रीन में जाओ, ग्रीन को कम कर दो, कैसे, यहाँ से ये जो पॉइंट है इसको नीचे लेके आ जाओ। जैसे लेके आओगे सी ग्रीन टोन ऑटोमेटिकली आपकी कम हो रही है। अगर आपको चाहिए कि थोड़ा सा ब्लू टोन आ जाए, ग्रीन हट रही है तो ब्लू टोन भी आ जाए, तो आप ब्लू के अंदर जाओ और इस स्लाइडर को हल्का सा इस तरफ में ले जाओगे तो आपके उसमें ब्लू टोन भी यहाँ पर के देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब ये बिफोर था और ये आफ्टर है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आप खुद बना सकते हो, ठीक है, चाहे आप कोई भी जो तरीका यूज़ कर रहे हो, ठीक है जी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब दूसरी वाली इमेज को करके देखते हैं। अब हमारे पास में ये एक इमेज है, अब इसको करके देखें। चलो पहले तो सिंपल जो अपना, अ, ब्लैक वाइट वाला था उसको सेलेक्ट करके देखते हैं और फिर ऑटो वाले पे चलते हैं। या अच्छा, ऑटो के साथ में एक हमारे पास में डिसएडवांटेज है, क्या, ऑटो अगर आप सेलेक्ट करते हो तो ऑटो के अंदर आपको कई बार होता है कि जो आपकी मिड टोन्स है वो प्रॉपरली रिमूव नहीं होती हैं। जैसे अभी अपन ने यहाँ पर देखा, यहाँ पर फिर भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिल गए, लेकिन इसके अंदर काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स नहीं हो, कई इमेजेस के अंदर आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते इतने अच्छे। करके देखें, चलो पहले ऑटो पे चलते हैं। ये गया मैं सीधा ऑटो ऑप्शंस के ऊपर, find darks and light colours and snap neutral colours, ठीक है, एक अच्छा आपको मिल जाएगा कि इससे ये आ चुका है, दैट्स फाइन। लेकिन यहाँ इसने थोड़ा सा डार्क कर दिया चीज़ों को, है ना। तो अगर आप ऐसा नहीं चाहते ना तो फिर यहाँ पर इसीलिए ऑटो अगर आप यूज़ करना चाहो कर सकते हो, लेकिन बाद में फिर आपको एक एक्स्ट्रा कर्व्स की लेयर लगानी पड़ेगी। उसमें अगर आप, अ, कंफर्टेबल है तो आप उसमें जा सकते हो, बट अगर आपको डबल डबल लेयर्स नहीं लगानी है तो आप क्या कर सकते हो, सिंपली मैं इस लेयर को डिलीट करके एक नई वापस से कर्व्स है जिसमें लेयर बना लेता हूँ, और यहाँ पर जाकर सीधा पहले ब्लैक सेलेक्ट कर लेते हैं। अपना डार्केस्ट प्लेस क्या हो सकती है इसके अंदर, इसकी आईज, राइट, और द लाइटेस्ट प्लेस अपने यहाँ पर क्या हो सकती है, द सन, राइट।
और अब आता है ग्रे। अब देखो मैंने वाइट भी सेलेक्ट कर लिया, ब्लैक भी सेलेक्ट कर लिया, लेकिन क्या इसमें थोड़ा सा भी अंतर आया? नहीं, नहीं आया, राइट। अब ग्रे से क्या इतना डिफरेंस आ जाएगा? दी आंसर इज यस, आ सकता है। अब जैसे अगर हो सकता है ना कि भाई मैंने एक जो है यहाँ पर ग्रे सेलेक्ट कर रहा था, लेकिन गलती से मेरे से ऐसा कुछ सेलेक्ट हो गया कि एक ख़राब रिजल्ट आपको देखने को मिला, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। वापस से उसी स्लाइडर को सेलेक्ट करो और वापस से जैसा आप जहाँ पर आपको रिजल्ट अच्छे लगे, लाइक दिस, यहाँ पर एक का, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल रहा है। अगर फिर भी आप रिजल्ट से खुश नहीं हैं तो आप सिंपली वापस से कुछ और सैम्पल्स ले सकते हैं। जहाँ पर आपको सैंपल बढ़िया लग रहा है कि हाँ ये वाली चीज़ मेरे को बिल्कुल सही लग रही है, तो आप वहाँ पर इसको छोड़ सकते हैं। अब जैसे ये बिल्कुल परफेक्ट है, यहाँ से यहाँ लाना वो भी सिर्फ एक एडजस्टमेंट लेयर को यूज़ करके इज़ वेरी अमेजिंग, राइट। अब रही बात ब्राइटनेस की, अगर आप करना चाहो तो आप क्या कर सकते हो, सिंपली इसी के अंदर जाओ और हमारे पास में ये जो ना इसके अंदर आपको आर में जाना है ना जी में और बी, जो आपका आर जी बी वाला है उसको मास्टर वाला जिसे हम बोलते हैं, उसका सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से आप ब्राइटनेस इसकी इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। तो आपको एडिशनल जो है आपको अलग से कोई ब्राइटनेस लेयर भी बनाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, राइट। सो ये तरीका है जिससे कि आप किसी भी इमेज के अंदर से किसी भी टाइप की टोन रिमूव कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा कि किस टाइप से अपन जो है किसी भी टोन को रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।